हेलो दोस्तों, मैं हूं अभिषेक, आपका Self Repair GURUji। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Gas Torch के बारे में। इसे आप Gas Torch कर सकते हैं या BLAZING Gas Torch भी कहते हैं लोग इसे। और काफ़ी सिंपल डिवाइस है बट काफ़ी यूज़फुल है। और इसमें नोज़ल रहता है और यहाँ पर रेगुलेटर रहता है। ये बहुत सारे ब्रांड के आते हैं, अराउंड 200, 250, 300 में अच्छे क्वालिटी का ये मिल जाता है। और इसमें जो गैस आता है वो आपको अलग से लेना पड़ेगा। इसमें ब्यूटेन गैस होता है। ये एक्चुअली वही गैस है जो आप कुकिंग, जो एलपीजी गैस होता है, डोमेस्टिक जो गैस होता है आपका गैस Cylinder, वही होता है। डोमेस्टिक गैस में आपका ब्यूटेन प्लस प्रोपेन रहता है। इसमें ब्यूटेन है C four H ten normal butane. और इसमें एक चीज़ आप देखिएगा, इसमें स्मेल नहीं आएगा। जब भी ये लीक करता है तो स्मेल नहीं आता है, क्योंकि जो आपका डोमेस्टिक गैस होता है उसमें मिथाइल मरकैप्टन एडेड रहता है, ताकि कभी भी लीक हो घर में गैस तो आपको उसका स्मेल मिले और आप कुछ, अ, प्रिवेंटिव एक्शन ले। बट इसमें कोई स्मेल नहीं आता है, तो ये काफ़ी डेंजरस होता है। अगर आप इसे सेफली स्टोर नहीं कीजिएगा तो ये काफ़ी डेंजरस हो सकता है। तो इसे हमेशा अच्छे से स्टोर करके रखिए। और काफ़ी सारे ब्रांड का आता है, कोई भी ब्रांड आप चूज कर सकते हैं, सेम होता है ये। तो आइए इसे देखते हैं कि कैसे इसे यूज़ करते हैं और काफ़ी केयरफुली इसे यूज़ करना है। तो इस तरह का यहाँ पे स्लॉट बना रहता है, यहाँ पे आप देखिएगा ये स्लॉट बना रहता है, ये स्लॉट यहाँ पे ऐड होगा। और जैसे ही हम इसे ऐड करेंगे, देखिएगा इसे हमें ऐसे मूव करना रहता है, ये यहीं पर रहेगा, ऊपर वाले को इस तरह से हमें मूव करना रहेगा, तब ये लॉक हो जाता है और कोई लीकेज नहीं रहता है। तो इसे कैसे इंसर्ट करना है, पहले सबसे पहले क्या कीजिए, इसे ऑफ पे रखिए और उसके बाद इस स्लॉट पे यहाँ पे हम डालेंगे इस तरह से, और जैसे ही होगा इसे देखिए ये अटैच हो गया, टाइट हो गया। और इसे स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आप इसे थोड़ा सा ओपन कीजिए, हल्का सा, ताकि थोड़ा सा गैस बाहर आने लगे। और उसके बाद आप लाइटर का यूज कर सकते हैं या बेस्ट है मैच बॉक्स का आप यूज़ कीजिए। इसको स्टार्ट करने के लिए इसे थोड़ा सा ओपन कर लीजिए, देखिए स्टार्ट हो गया ये। इसको स्पीड कर सकते हैं आप।
और इसको बंद करना होगा तो इसको आप क्लोज कर दिए, बंद हो जाएगा। ये देखिए बंद हो गया। और इसको आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं। ओके, ये आपका ओपन हो जाएगा। जैसे ही आपका यूज़ हो जाए इसे ओपन कर लीजिए। काफ़ी ईजी है इसे यूज़ करना। और ये जो आपका नोज़ल होता है, इसके रेगुलेटर में यहाँ पे एक ओरिंग होता है। ये ओरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो देखिएगा ब्लैक कलर का, अगर ये आपका ओरिंग नहीं है या अगर आपका डैमेज है तो वहाँ पे लीकेज होगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब भी आप इसे इंसर्ट कीजिएगा इस तरह से, तो उसके पहले आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि ओरिंग है कि नहीं, नहीं तो ये लीक होगा बाहर। और इस गैस के साथ प्रॉब्लम ये है कि इसमें स्मेल भी नहीं आता है, तो अगर लीकेज होगा तो प्रॉब्लम होगा। और एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो सेफ्टी के लिए, इसे आप जब भी यूज़ कीजिए तो वेल वेंटिलेटेड प्लेस पे यूज़ कीजिए तो सेफ रहता है। सेफ्टी का ध्यान बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप बहुत सेफली यूज़ कीजिए। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए। और आप इस तरह के GAS TORCH का कहाँ आपने यूज़ किया है या आप कहाँ पे इसका यूज़ करना चाहेंगे वो अपने कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर मुझे बताइएगा। और आपके कोई फ्रेंड जो कि रिपेयर रिलेटेड वीडियोस में इंटरेस्टेड होते हैं, खुद से कुछ रिपेयर करना चाहते हैं, मोटरसाइकिल, कार, होम अप्लाइंसेज और भी जो भी हो डेली लाइफ की चीज़, तो उन्हें मेरे वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। Thank you, thank you for watching.